बच्चों, आज हम बात करते हैं प्रमुख उद्योगों के विषय पर। प्रमुख उद्योगों में सबसे पहले हम देखते हैं लोहा और इस्पात उद्योग। जैसा कि हम सभी जान रहे हैं, लोहा और इस्पात उद्योग जो है वो एक आधारभूत उद्योग होता है। इसे हम की इंडस्ट्री के नाम से भी जानते हैं। वो इसलिए कि आ, लोहा और इस्पात उद्योग को छोड़कर यदि हम अन्य किसी भी उद्योग, किसी भी प्रकार के उद्योग की बात करें तो उस उद्योग में जो प्रयोग होने वाले, चाहे हम उपकरण की बात करें, यंत्रों और औजारों की बात करें, ये सभी जो हैं वो आपके लोहा और इस्पात उद्योग पर ही डिपेंड करते हैं, या हम ये कहें सारे उपकरण जो हैं लोहा और इस्पात उद्योग से प्राप्त करते हैं। तो बिना लोहा और इस्पात उद्योग के हम किसी भी अन्य उद्योग की कल्पना भी नहीं कर सकते। इसीलिए किसी विद्वान ने कहा है कि यदि लोहा और इस्पात उद्योग ना हो तो मानव जाति के सामने एक ऐसा संसार होगा जिसके जिसमें हम जो अभी वर्तमान में देख रहे हैं, चाहे हम रेल परिवहन की बात करें या किसी भी टाइप के परिवहन की सुविधाओं की बात करें, उपकरणों की बात करें, तो इन सब के बिना वो संसार की जो है हम सिर्फ लोहा और इस्पात उद्योग के बिना इस प्रकार के संसार की कल्पना नहीं कर सकते। या हम ये कहें कि विकास की किसी भी अवस्था को प्राप्त करने में हम लोहा इस्पात उद्योग के बिना असमर्थ होंगे। तो इसीलिए तो जो लोहा और इस्पात उद्योग है, इस उद्योग के माध्यम से ही किसी भी देश के औद्योगिक उत्थान की नींव जो है इसे हम कह सकते हैं, या इसी के माध्यम से औद्योगिक उत्थान की नींव रखी जाती है। अब जब हम बात करें अपने भारत में कि लोहा और इस्पात उद्योग का विकास कब से हुआ है, तो ये हम सभी जान रहे हैं कि ऐसे तो भारत में प्राचीन काल से ही लोहा और इस्पात उद्योग का जो है वो प्रयोग हो रहा है, या हम ये कहें कि लोहे और इस्पात का जो प्रयोग है वो किया जा रहा है। फिर हम देखते हैं कि हमारे दिल्ली में जो कुतुब मीनार के निकट अशोक का लौह स्तंभ है, वो इस बात का प्रत्यक्ष प्रमाण है कि इतने सदियों से भी जो धूप है, गर्मी कहें हम या बारिश है, सभी जो है वो झेल रहा है, या इन सभी की मार झेलने के बाद भी आज तक उसमें जंग नहीं लगी है। तो ये तो हमारे सामने एक प्रत्यक्ष प्रमाण के रूप में है।
इसी प्रकार यदि हम आधुनिक युग में या आधुनिक समय में लोहा इस्पात उद्योग के विकास की बात करें कि इसका विकास वास्तविक रूप में कब से प्रारंभ हुआ, तो हम देखते हैं कि 1907 में जब जमशेद जी टाटा ने Tata iron and steel company की स्थापना की थी, तब से ही आधुनिक भारत में जो लोहा इस्पात उद्योग की नींव हम इसे कह सकते हैं। और 1907 के बाद हम देखते हैं सन 1919 में Indian iron and steel company की स्थापना की गई, जिसे हम इसको कहते हैं। इसकी जो स्थापना है वो आसनसोल के पास बर्नपुर नामक स्थान पर लोहा इस्पात उद्योग के या लोहा इस्पात कारखाने के रूप में की गई। इस कंपनी ने जो बंगाल आयरन कंपनी है, जो आपके कुल्टी नामक स्थान पर स्थापित था, इसे भी अपने अधिकार में ले लिया। और इसके बाद फिर विकास की गति जो है वो जारी रही और सन 1923 में कर्नाटक के भद्रावती नामक स्थान पर भद्रावती नदी के किनारे एक लौह इस्पात कारखाने की स्थापना की गई। ये कारखाना जो है ये पहले निजी क्षेत्र का था और इसके बाद तब मैसूर आयरन कंपनी के नाम से स्थापित था। इसके बाद शासन ने केंद्र सरकार और कर्नाटक राज्य ने इसे अपने हाथों में ले लिया और ये संयुक्त उपक्रम के रूप में अभी यहाँ पर संचालित है। और इसका नामकरण जो है वो हमारे प्रसिद्ध इंजीनियर हाँ, डॉक्टर विश्वेश्वरैया के नाम पर इसका नाम नामकरण किया गया है इस कारखाने का, और इसे Visvesvaraya iron and steel company works के नाम से आ, जाना जाता है। तो ये बात हो गई स्वतंत्रता के पहले की। इसके बाद फिर हम देखते हैं कि स्वतंत्रता के बाद जब देश के विकास के लिए, आर्थिक विकास के लिए जो पंचवर्षीय योजनाएँ तैयार की गई, तो विशेष रूप से द्वितीय पंचवर्षीय योजना में लोहा और इस्पात उद्योग के विकास के लिए जो है एक कार्यक्रम तैयार किया गया हम कह सकते हैं, या योजना जो है वो बनाई गई। और द्वितीय पंचवर्षीय योजना में 1956 से 61 के दौरान जो है वो लोहा इस्पात उद्योग को उन्नत करने के लिए केंद्र सरकार ने, भारत सरकार ने हिंदुस्तान स्टील लिमिटेड की जो है वो स्थापना की। और इस कंपनी ने भारत का जो सहयोग है वो तो था ही, विदेशी जो देश हैं, विदेशी सहायता के माध्यम से जो सार्वजनिक क्षेत्र के लौह इस्पात कारखाने या उपक्रम जो है वो स्थापित की गए। वो कौन-कौन से स्थान पे? तो आपके राउरकेला, भिलाई और दुर्गापुर, इन तीन स्थानों पर द्वितीय पंचवर्षीय योजना के दौरान विदेशी सहायता के माध्यम से लोहा और इस्पात उद्योग जो है वो सार्वजनिक उपक्रम के रूप में स्थापित किए गए। और इसके बाद बोकारो नामक स्थान पर भी एक जो है लोहा इस्पात कारखाना लगाया गया। अब ये जो चारों कारखाने हैं, इन्हें जो स्थापित किए गए सार्वजनिक उपक्रम के रूप में, इन कारखानों के अतिरिक्त चार और लोहा इस्पात कारखाने स्थापित किए गए। वो हैं आपके सालेम, तमिलनाडु के सालेम नामक स्थान पर, कर्नाटक के बेल्लारी और हासपेट नामक स्थान पर, आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम नामक स्थान पर और ओडिशा के पारादीप पर। ये चार कारखाने जो हैं वो और स्थापित किए गए। और विशाखापट्टनम जो है ये लोहा इस्पात कारखाना का एक ऐसा संयंत्र लगाया गया है जो पूरे भारत का एकमात्र तटीय संयंत्र हम कह सकते हैं। ये जो चारों कारखाने हैं, इन्हें इन कारखानों को बंगाल और बिहार से कोयले कोयले की प्राप्ति होती है, ओडिशा और बिहार का लोहा मिल जाता है और ओडिशा से ही इन स्थानों पर चूना पत्थर जो है वो वहाँ का उपयोग में लाया जाता है।
भारत में लौह इस्पात का उत्पादन इस तालिका से हम समझ सकते हैं। 1970-71 से लेकर उन्नीस सौ पंचानवे छियानवे के बीच हम ढलवा लोहे का उत्पादन, इस्पात पिंड का उत्पादन और जो बिक्री योग्य इस्पात होता है, इन सभी का उत्पादन हम इस तालिका के माध्यम से समझते हैं। आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे 1970-71 में ढलवा लोहा 70 लाख टन उत्पादन हुआ था, इस्पात पिंड का उत्पादन इकसठ लाख टन था और बिक्री योग्य इस्पात जो है वो 45 लाख टन उत्पादित किया गया था। वहीं उन्नीस सौ अस्सी इक्यासी में ढलवा लोहा का उत्पादन में भी वृद्धि हुई है, छियानवे लाख टन हो गया। इस्पात पिंड भी इकसठ से बढ़कर बयासी लाख टन हो गया है और बिक्री योग्य इस्पात का भी उत्पादन 45 से बढ़कर तिरसठ लाख टन हो गया।
उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में भी इसमें हमें लगातार वृद्धि देखने को मिल रही है। छियानवे से बढ़कर ढलवा लोहा का उत्पादन 121 लाख टन हो गया, इस्पात पिंड 111 लाख टन, बिक्री योग्य इस्पात जो है वो तिरानवे लाख टन हो गया है। उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे में ये एक लाख टन, इस्पात पिंड का 142 लाख टन और बिक्री योग्य इस्पात जो है वो 120 लाख टन उत्पादित हुआ। उन्नीस सौ पंचानवे छियानवे की स्थिति हम देखें तो ढलवा लोहे का उत्पादन एक सौ छियासी लाख टन हुआ, इस्पात पिंड एक लाख टन हुआ और बिक्री योग्य इस्पात जो है वो 140 लाख टन उत्पादित किया गया। तो हम यहाँ देख रहे हैं कि 1970-71 से लेकर उन्नीस सौ पंचानवे छियानवे के बीच में सभी प्रकार के इस्पात के उत्पादन में हमें वृद्धि देखने को मिल रही है।
तो ये हो गई बात भारत में लोहा इस्पात उद्योग के विकास की। अब हम देखते हैं कि लोहा इस्पात उद्योग का स्थानीयकरण किन स्थानों पर किया जाएगा। तो हम ये देखते हैं कि चूँकि लोहा इस्पात उद्योग जो है वो एक भारहास मूलक कारखाना हम कह सकते हैं, या हम ये कहें कि ये एक ऐसा उद्योग है जहाँ से जो कच्चा माल लाया जाता है उस कच्चे माल से तैयार माल का जो वजन है, भार जो है वो कम हो जाता है। तो ये संयंत्र या लोहा इस्पात संबंधी जो कारखाने या संयंत्र हैं वो ऐसे ही स्थानों पर लगाए जाएंगे जहां से कच्चे माल की जो प्राप्ति है वो उसे आसपास के क्षेत्रों से हो जाए। मतलब ये कोशिश की जाती है कि कच्चे माल के स्रोत केंद्र के आसपास ही स्थापित किए जाएं। तो इसके स्थानीयकरण के लिए जो मूलभूत बातें होती हैं, पहला तो है कच्चे माल की प्राप्ति, मतलब आसपास के क्षेत्र में ही कच्चा माल प्राप्त हो जाए, वहाँ पर ये कारखाने जो हैं वो स्थापित किए जाएंगे। कच्चे माल के साथ साथ कोयला, उसे भट्टी पे तपाने के लिए पर्याप्त मात्रा में जो है कोयले की आवश्यकता होती है, चूना पत्थर आवश्यक होता है और इसके साथ ही साथ उस लौह अयस्क को जो है शोधन करने के लिए पर्याप्त मात्रा में जल की भी आवश्यकता होती है। तो जिन भी क्षेत्रों में ये सारी चीज़ें आसानी से उपलब्ध हो जाती हैं आसपास के क्षेत्रों में, वहाँ पर ही लौह इस्पात संयंत्र जो है वो स्थापित किए जाते हैं। साथ ही साथ इसमें परिवहन के जो साधन हैं वो एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, क्योंकि लोहा इस्पात उद्योग में कच्चे माल का आयात तो किया ही जाएगा और साथ ही साथ इससे जो तैयार माल है, चाहे हम कच्चा लोहा की बात करें, इस्पात की बात करें या विभिन्न उपकरणों की बात करें, इन्हें अलग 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 स्थानों पर निर्यात की भी जहाँ पर जिन क्षेत्रों में सस्ते परिवहन के साधन निर्यात के लिए उपलब्ध होंगे, वहीं पर ये कारखाना जो है वो स्थापित किया जाता है। क्योंकि अभी हमने कहा कि लोहा इस्पात जो कारखाना है ये मूल रूप से भारहास मूलक जो कारखाना है वो कहा जाता है, क्योंकि जब जो अयस्क होता है वो पूरी तरह से शोधित नहीं होता है, अशुद्ध रूप में प्राप्त होता है और जब इसमें से अशुद्धियाँ निकाल दी जाती हैं तो इसका भार जो है वो उसका ह्रास हो जाता है, भार जो है उसके भार में कमी आती है, वजन में कमी आती है। फिर भी तैयार माल भी देखें तो वो उसके लिए चूँकि वो काफ़ी भारी होता है तो आसपास ही परिवहन में उसके जो लागत है, परिवहन की लागत वो अधिक आती है, इसलिए ये कोशिश की जाती है कि परिवहन, सस्ते परिवहन की पर्याप्त सुविधा जो है वो उन क्षेत्रों में उपलब्ध हो। तो ये हो गए लोहा इस्पात उद्योग के स्थानीयकरण के कारक। वर्तमान समय में भारत में बारह केंद्रों में लोहा और इस्पात का उत्पादन जो है वो किया जा रहा है। तो आइए हम बात करते हैं भारत के प्रमुख लोहा और जो इस्पात उद्योग हैं उनके विषय में। सबसे पहले हम देखते हैं Tata iron and steel company Jamshedpur, या हम इसे टिस्को के नाम से भी जानते हैं। बच्चों, जो Tata iron and steel company है ये भारत का जो है सबसे आ, भारत की सबसे पुरानी कंपनी है और सबसे बड़ी कंपनी है। इस कंपनी की जो स्थापना है वो 1907 इस, आ, 1907 में जमशेद जी टाटा के द्वारा की गई थी और ये कारखाना हमारे झारखंड के सिंहभूम जिले में साकची नामक स्थान पर की गई है। बाद में आ, इसे ही जमशेद जी के नाम पर या जमशेद जी टाटा के नाम पर ही जमशेदपुर कर दिया गया। हम देखते हैं कि 1907 में तो इस कारखाने की स्थापना की गई, 1911 से यहाँ पर कच्चा लोहा और 1912 से जो इस्पात का निर्माण है वो शुरू हो गया था। इस कारखाने में इस्पात का निर्माण तो किया ही जाता है, इसके साथ ही साथ जो लोहे के गर्डर हैं, रेल का सामान है, कांटेदार तार हैं आदि का भी जो निर्माण है वो किया जाता है।
अब हम बात करते हैं कि Tata iron and steel company या हम जिसे टिस्को कह रहे हैं, इसकी स्थापना के जो प्रमुख कारक थे वो कौन-कौन से हैं या किस कारण से आ, इस कारखाने का जो विकास है वो हुआ है। तो इसमें हम प्रमुख रूप से देखते हैं, इसके पहले भी हमने बात की है कि जहाँ पर भी लोहा इस्पात कारखाना की स्थापना होगी उसके स्थापना के प्रमुख स्थानीयकरण के कारक होंगे, जैसे कि कच्चा माल है, कोयला है, चूने का पत्थर है, पानी है, ये जो है ये प्रमुख इसके स्थानीयकरण के कारक हैं। तो हम देखते हैं कि टिस्को की स्थापना के लिए जो प्रमुख कारक हैं वो कौन-कौन से हैं या ये सारी चीज़ें टिस्को को कहाँ-कहाँ से प्राप्त होती हैं। तो हम देखते हैं आ, इस कारखाने को जो उच्च कोटि का उत्तम किस्म का लोहा है, जिसे हम हेमेटाइट लौह अयस्क की बात करते हैं, तो हेमेटाइट लौह अयस्क जो है इसे झारखंड के सिंहभूम जिले से और नोआ मंडी से और साथ ही साथ ओडिशा के मयूरभंज जिले की गुरु महिसानी पहाड़ियों से प्राप्त होता है। ये जो खाने हैं लौह अयस्क की, ये आपके जमशेदपुर से केवल 75 से 100 किलोमीटर की दूरी पर ही स्थित हैं। इसके बाद हम देखते हैं कोयला। तो कोयला जो है वो इस कारखाने को झरिया और रानीगंज की खदानों से प्राप्त होता है। ये कारखाने भी, या हम ये कहें कोयले की ये जो खदानें हैं, ये भी जमशेदपुर से आपके लगभग 160 से लगभग 310 किलोमीटर के आसपास की दूरी पर ही स्थापित हैं। अब भट्टियों के जो भीतरी भाग होते हैं लौह इस्पात कारखाने के, इसकी लिपाई करने के लिए क्वार्ट्जाइट वाले जो बालू होते हैं उनकी आवश्यकता होती है। तो ये जो क्वार्ट्जाइट बालू हैं ये मात्र 10 किलोमीटर की दूरी पर जो काली माटी का क्षेत्र है वहाँ से इस संयंत्र को प्राप्त हो जाता है। इसके बाद देखते हैं हम मैग्नीज। तो मैग्नीज जो है वो जमशेदपुर से सिर्फ 50 किलोमीटर की दूरी पर जो नोआ मंडी की पहाड़ियां हैं वहाँ से आता है या आयात किया जाता है। इसके बाद चूना पत्थर और डोलोमाइट। तो चूना पत्थर और डोलोमाइट जो है वो उड़ीसा के सुंदरगढ़ सुंदरगढ़ जो है, सुंदरगढ़ इलाके के पानपोष और बीरमित्रपुर, ये दो स्थान से, और झारखंड के पलामू, हजारीबाग, रांची और सिंहभूम, इन क्षेत्रों से प्राप्त होता है।
अब हम श्रमिक की बात करते हैं, क्योंकि लौह इस्पात उद्योग में पर्याप्त मात्रा में श्रमिक की भी आवश्यकता होती है। तो श्रमिक जो है वो इस क्षेत्र को गंगा की जो घाटी है वहाँ पर जो पर्याप्त जनसंख्या, सघन जनसंख्या का जो क्षेत्र है वहाँ से इस कारखाने को, इस संयंत्र को मिल जाती है। और इसके साथ ही साथ जो छोटा नागपुर पठार के आदिवासी जो श्रमिक हैं वो भी इस कार्य में दक्ष होते हैं और वो भी इन्हें बहुत अच्छे काम करने वाले श्रमिक जो हैं इस संयंत्र को वहाँ से भी प्राप्त हो जाते हैं। अब चूँकि ये जो संयंत्र है ये कोलकाता नागपुर मुख्य रेल मार्ग पर स्थापित है, इसलिए इसे रेल परिवहन की बहुत अच्छी सुविधा प्राप्त है। चाहे वो इस्पात निर्यात करने के लिए या कच्चा लोहा आयात करने की बात हो रही हो, दोनों ही चीज़ों के लिए। इसके बाद जल की हम बात करते हैं। हमने देखा था कि जल की भी पर्याप्त आवश्यकता होती है, तो इस संयंत्र को स्वर्ण रेखा और खारकोई नदी ये संगम स्थल पर स्थापित है, इसीलिए इसे यहाँ से पर्याप्त मात्रा में जल की भी सुविधा उपलब्ध होती है। अब कोलकाता से जो जमशेदपुर है उसकी दूरी लगभग 240 किलोमीटर के आसपास है। तो हम देखते हैं कि जो भारी मशीन और इस्पात के आयात और निर्यात के लिए इस संयंत्र को कोलकाता बंदरगाह की भी अच्छी सुविधा मिल जाती है। तो हमने देखा कि टिस्को की स्थापना के लिए उसके जो स्थानीयकरण के प्रमुख कारक हैं वो लगभग 340 किलोमीटर के आसपास के ही क्षेत्र में स्थापित हैं और इन्हीं इतने ही दूरी के जो क्षेत्र हैं इससे इसे पर्याप्त मात्रा में सभी फैक्टर्स की प्राप्ति हो जाती है। चाहे हम कोयले की बात करें, लौह अयस्क की बात करें, चूना पत्थर, डोलोमाइट, जल या रेल परिवहन, मतलब परिवहन की ही सुविधा, चाहे बंदरगाह के रूप में हम जल यातायात की बात करें या फिर रेल परिवहन की, ये सभी कारक जो हैं वो टिस्को की स्थापना के लिए प्रमुख प्रभावशाली कारक हैं, जिसके कारण इस संयंत्र का बहुत अच्छी तरह से और पर्याप्त मात्रा में विकास हुआ है। अब दूसरा उद्योग या दूसरे संयंत्र की हम बात करते हैं प्रमुख जो है वो है आपका Indian Iron and Steel Company. Indian Iron and Steel Company, इसे हम इसको के नाम से भी जानते हैं। इसको का फुल फॉर्म होता है Indian Iron and Steel Company.
तो हम देखते हैं, ऐसे तो इसको या इंडियन आयरन स्टील कंपनी का जो श्री गणेश है वो 1874 में ही हो गया था, जब बर्नपुर में लोहा ढालने का प्लांट लगाया गया था। लेकिन इस कंपनी के वास्तविक विकास या वास्तविक शुरुआत की जब हम बात करते हैं तो ये आपके 1919 में हुआ था। 1919 में इस कंपनी का वास्तविक आरंभ हुआ और 1937 में जो स्टील कॉरपोरेशन ऑफ बंगाल की स्थापना हुई और उन्नीस सौ बावन में इन सबको मिलाकर Indian iron and steel company के नाम से जाना जाने लगा। इस प्रकार हम देखते हैं कि बर्नपुर, हीरापुर और कुल्टी, इन तीनों ही, ये जो तीनों कारखाने हैं ये Indian iron and steel company के एक भाग बन गए, एक अंग बन गए। तो हीरापुर और आसन, हीरापुर जो है वो आसनसोल के दक्षिण में स्थित है, लगभग पैंसठ किलोमीटर की दूरी पर, और कुल्टी जो है वो लगभग 16 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है और पश्चिमी भाग में, और बर्नपुर जो है वो आसनसोल के दक्षिण पश्चिम में लगभग 5 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। हीरापुर का जो कारखाना है, इन तीनों अंगों की जब हम बात करते हैं तो देखते हैं कि हीरापुर का जो कारखाना है ये केवल ढलवा लोहा यहाँ पर तैयार किया जाता है और इससे जो इस्पात बनाने के लिए, ढलवे लोहे से इस्पात बनाने के लिए कुल्टी के कारखाने में भेज दिया जाता है। हीरापुर में जो है वो सिर्फ ढलवा लोहा तैयार किया जाता है और इसके बाद इसे इस्पात बनाने के लिए कुल्टी में भेज दिया जाता है। तो इस कारखाने को कौन-कौन सी सुविधाएं जो हैं वो प्राप्त हैं, आइए हम देखते हैं। पहला, जब हम लौह अयस्क की बात करते हैं इस संयंत्र को, तो वो देखते हैं झारखंड के सिंहभूम जिले से, सिंहभूम जिले में जो गुआ की खाने हैं वहाँ से लौह अयस्क प्राप्त होता है और साथ ही साथ ओडिशा के मयूरभंज से भी इसे लौह अयस्क की प्राप्ति होती है। फिर हम देखते हैं कोयला, तो कोयला जो है वो आपके यहाँ से सिर्फ 60 किलोमीटर की दूरी पर जो झरिया और रानीगंज की खाने हैं वहाँ से कोयला प्राप्त किया जाता है। फिर डोलोमाइट की बात करें, डोलोमाइट और चूना पत्थर जो है वो ओडिशा के जो सुंदरगढ़ जिले हैं, ओडिशा का जो सुंदरगढ़ जिला है वहाँ बीरमित्रपुर की खानों से डोलोमाइट और चूना पत्थर दोनों ही मिल जाता है। इसके बाद हम देखते हैं इन क्षेत्रों के अतिरिक्त जब हम बात करते हैं तो ओडिशा के गंगापुर और पाराघाट से भी चूने का पत्थर जो है इस संयंत्र द्वारा मंगा लिया जाता है। अब हम जल की बात करते हैं तो दामोदर घाटी परियोजना से इसे जल भी प्राप्त हो जाता है और सस्ती विद्युत भी इसे प्राप्त हो जाती है। चूँकि ये संयंत्र दिल्ली कोलकाता मुख्य रेल मार्ग पर स्थित है, इसलिए इसे सस्ते रेल पर परिवहन की भी सुविधा मिल जाती है। फिर आसपास के जो क्षेत्र हैं, सघन इलाके, सघन बसाहट वाले जो क्षेत्र हैं, वहाँ से इसे सस्ते श्रमिक मिल जाते हैं। इसके बाद कोलकाता से भी इस संयंत्र की जो दूरी है वो लगभग 200 किलोमीटर की है, इसलिए कोलकाता बंदरगाह की भी इसे अच्छी सुविधा इस संयंत्र को मिल जाती है। तो ये कुछ फैक्टर्स या कारक हैं जो इस संयंत्र की स्थापना के लिए और साथ ही साथ इसके विकास के लिए प्रमुख रूप से उत्तरदायी हैं। अब हम बात करते हैं अगले प्रमुख उद्योग Visvesvaraya iron and steel company limited या स्टेट स्टील कंपनी वर्क्स। ये जो संयंत्र है इसकी स्थापना 1923 में की गई और 1923 में ये कर्नाटक राज्य के भद्रावती नामक स्थान पर इसकी स्थापना जो है वो की गई। उन्नीस से इस संयंत्र को कर्नाटक सरकार ने और केंद्रीय सरकार ने संयुक्त रूप से अपने अधिकार में ले लिया और इस हम जब क्षमता की बात करते हैं तो इस कारखाने की वार्षिक उत्पादन क्षमता जो है वो लगभग पचासी हजार टन इस्पात निर्माण की, या हम ये कहें कि ढलवा लोहा और इस्पात निर्माण की क्षमता इसकी है। इस कारखाने में विशेष प्रकार का जो इस्पात है वो तैयार किया जाता है, जो आपके विशेष रूप से कोई संयंत्र है या औजार बनाने के निर्माण में काम में लाए जाते हैं। और वर्तमान समय में आधुनिक तकनीक के प्रयोग के द्वारा इस कारखाने के विस्तार की और योजना जो है वो बनाई जा रही है कर्नाटक सरकार और भारत सरकार के द्वारा। ये जो विश्वेश्वरैया लोहा इस्पात केंद्र है, इसकी स्थापना के जो प्रमुख कारक हैं उनकी बात हम कर लेते हैं। तो अभी हमने देखा था कि ये जो केंद्र है ये भद्रावती नदी के किनारे जो है स्थित है और भद्रावती नदी की जो घाटी है वो लगभग 13 किलोमीटर चौड़ी है, जिससे इसे पर्याप्त मात्रा में भूमि जो है उपलब्ध हो जाती है। इसके साथ ही साथ जब हम लौह अयस्क की बात करते हैं तो लौह अयस्क जो है वो इसे बाबा बुदन की जो पहाड़ियाँ हैं वहाँ, वहाँ स्थित जो चित्रदुर्ग की खाने हैं वहाँ से उत्तम कोटि का लौह अयस्क मिल जाता है और इसके साथ ही साथ भद्रावती नामक स्थान से इसे उच्च कोटि का, आ, हेमेटाइट जो लौह अयस्क है इस स्थान से भी प्राप्त हो जाता है। अब चूंकि ये कारखाना, आ, जो देश के मुख्य कोयला क्षेत्र हैं या मुख्य कोयला उत्पादक जो क्षेत्र हैं उनसे पर्याप्त दूर स्थित है और इसी कारण, आ, कोयले की सुविधा इसे, आ, भारत देश के कोयला उत्पादक क्षेत्रों से नहीं मिल पाती। तो, आ, ये जो केंद्र है वो क्या करता है, यहाँ पर जो शिमोगा और कांदूर जिले हैं वहाँ पर लगभग 1700 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में पर्याप्त वन भूमि का विस्तार है और इस वन भूमि से, आ, ये जो संयंत्र है ये, आ, लकड़ी प्राप्त करता है और इस लकड़ी से विशेष प्रकार की भट्टियों में कोयला बनाया जाता है। अब इस लकड़ी के अतिरिक्त, मतलब लकड़ी से कोयले, आ, कोयला निर्माण जो है ईंधन के रूप में, इस, आ, इस बात के अतिरिक्त जो है वो हम देखते हैं जो शरावती, आ, विद्युत परियोजना है, इस शरावती विद्युत परियोजना से और साथ ही साथ महात्मा गांधी जल विद्युत योजना से इसे पर्याप्त मात्रा में विद्युत की जो है प्राप्ति है वो हो जाती है। फिर मात्र 25 किलोमीटर दूर, भद्रावती से लगभग 25 किलोमीटर की, आ, दूरी पर मंडीगुड़ा से इस क्षेत्र को चूने का पत्थर मिल जाता है। इसके बाद हम बात करते हैं मैग्नीज की। तो मैग्नीज जो है वो यहाँ से 50 किलोमीटर की दूरी पर स्थित जो शिमोगा और चित्रदुर्ग है वहाँ से प्राप्त होता है। फिर डोलोमाइट की हम बात करते हैं तो डोलोमाइट जो है वो, आ, इसे लगभग 45 से 50 किलोमीटर की जो दूरी के क्षेत्र हैं वहाँ से प्राप्त हो जाता है। फिर चूँकि ये दक्षिण केंद्रीय रेलवे या हम कहें कि साउथ सेंट्रल रेलवे, आ, के पास ही स्थित है, इसलिए चिरूर शिमोगा रेल मार्ग पर स्थित होने के कारण इसे रेल परिवहन की सुविधा भी मिल जाती है।